हेलो एवरीवन, तो फ्रेंड्स आज मैं आपसे शेयर करने वाली हूँ full elastic pant की कटिंग और stitching. तो फ्रेंड्स ये देखिए, ये कपड़ा है मेरा, दो मीटर है पूरा। और फ्रेंड्स क्योंकि इसमें ना लेंथ कम है, हमारी जो पैंट है ना उसकी लेंथ कम बनानी है, चौंतीस इंच की तैयार पैंट चाहिए, तो इसलिए दो मीटर कपड़ा सही रहेगा। पर अगर आपकी लेंथ जैसे सैंतीस या अड़तीस है ना, तो आप सवा दो मीटर कपड़ा लें। ये हमारी लंबाई है कपड़े की और ये हमारी चौड़ाई है। तो एक बार मैंने चौड़ाई में फोल्ड किया हुआ इसको, यहाँ से दो इंच पहले हम छोड़कर स्केल की मदद से निशान लगा लेंगे। तो फ्रेंड्स देखिए, ये दो इंच मैंने यहाँ पे निशान लगाया और जो ये ऊपर वाला हिस्सा है ना, इसको दो इंच नीचे सेट किया है। तो ये भी दो लेयर है हमारी और ये नीचे वाली भी दो लेयर है, मतलब यहाँ पे बैक का कटेगा, यहाँ पे फ्रंट की कटेगी। और जो खुला हुआ साइड है वो मैंने अपनी साइड रखा है, फोल्ड वाला साइड उस साइड है। तो ऊपर ना हमारा सवा इंच का इलास्टिक आ जाएगा। तो हमने तो इसमें जैसे हमारी चौंतीस इंच पैंट बनेगी ना, तो हमने तैंतीस इंच लेनी है। तो ये एक तैंतीस इंच पे हमने निशान लगाया, एक इंच जो मार्जिन में जाएगा ऊपर नीचे, तो टोटल चौंतीस ही हो गया है वैसे ये। इसको सीधा कर लेंगे हम। तीन इंच हम ले रहे हैं जो बॉटम में फोल्ड होगा। अब हम हिप के मेजरमेंट से बनाएंगे इसको। तो जो हमारा हिप का मेजरमेंट है ना वो है चालीस इंच। तो चालीस का चौथा हो जाएगा दस इंच, दो इंच उसमें प्लस करेंगे तो हो जाएगा बारह इंच। दो या ढाई इंच आप प्लस कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैं दो इंच प्लस कर रही हूँ। सबसे पहले ये जो किनारी है ना, यहाँ पर, यहाँ पे एक सीधा निशान लगा लेते हैं। अब इस लाइन को ध्यान में रखना है आपको। यहाँ से लेंगे हम बारह इंच। इसको नहीं देखना है अभी, हमने सिर्फ इसी लाइन को देखना है, यहाँ से देखना है। तो यहाँ से भी जितना हमने यहाँ पर लिया है उतना ही हम यहाँ पे भी ले लेंगे बारह इंच। इसको सीधा कर लेंगे, इस वाली लाइन को भी सीधा कर लेंगे। यहाँ पे इस तरीके से दो इंच का निशान हम एक और लगाएंगे शेप देने के लिए गोलाई की। तो फ्रेंड्स अब यहाँ पे बॉटम पे आ जाते हैं हम। ये बॉटम से ना हम यहाँ पे दो ढाई इंच इस तरीके से निशान लगाएंगे। अब जो भी हमारा बॉटम है ना, इस निशान के इधर लेंगे। तो हमारी मोहरी ना चौदह इंच है पूरे राउंड में, तो हम चौदह का यहाँ पे लेंगे सात इंच, नीचे भी इतना ही कर लेंगे। लेग शेपर ले लेंगे अब।
तो फ्रेंड्स यहाँ पे तो मैं लेग शेपर का यूज़ कर रही हूँ, पर मैंने ना जैसे कई लोगों के कमेंट आते हैं ना कि हमारे पास लेग शेपर नहीं है, तो फ्रेंड्स सबसे पहले तो मैं आपको ये बोलूँगी कि इन स्केलों को ना आप रखो, काम आपका आसान हो जाता है और आप जल्दी भी कर लेते हो, आपका टाइम भी बचता है। पर फिर भी कई लोगों के पास नहीं है ना अगर ये लेग शेपर, तो मैंने एक पैंट की कटिंग बताई थी जो बिना इसके बताई है और बहुत अच्छी उसकी फिटिंग आई है। तो अगर उसकी वीडियो देखना चाहते हैं ना आप, तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने लिंक दिया हुआ है, आप वहाँ पे क्लिक करके देख सकते हैं कि बिना लेग शेपर के आप पैंट की कटिंग कैसे करें। तो फ्रेंड्स ये देखिए फ्रंट के हमारे निशान लग चुके हैं। फ्रंट में ना एक काम और करना है, ये देखिए इस तरीके से फ्रंट के पार्ट को ही देखना है आपको और एक इंच नीचे यहाँ पर इस कॉर्नर से हम मिला लेंगे तिरछा। तो प्लीट किस तरीके से लगाना है ये देखिए, इसको देखना है आपको ये कितना है हमारा और इसका सेंटर कर लेना है। जितना ये आ रहा है ना उतना ही हम ऊपर ये लेंगे और यहाँ पे प्लीट आएगी हमारी, तो यहाँ पे निशान लगा लेते हैं। डेढ़ इंच हमारा प्लीट में दबेगा तो पौना एक इंच इधर और पौना एक इंच इधर। टोटल जो हमारी प्लेट हो गई ना डेढ़ इंच की हो गई और इसकी लेंथ होगी साढ़े चार इंच। ये देखिए फ्रंट के हमारे निशान लग चुके हैं, क्योंकि बैक का भी हमारा नीचे ही पड़ा है तो बैक के भी निशान लगा लेते हैं। सबसे पहले हम क्या करेंगे, ये वाली जो लाइन है इसको बिल्कुल ऊपर सीधा कर लेंगे बैक के लिए। अब इस वाली लाइन को भी हम बढ़ा लेंगे ढाई इंच तक, दो ढाई इंच आप रख सकते हैं। हैवी साइज है तो तीन इंच तक भी आप रख सकते हैं। यहाँ से इस तरीके से यहाँ पे भी गोलाई लगा लेंगे। और ये गोलाई की मैं आपको शेप गैप बता दूं कितना है, ये देखिए एक इंच का गैप है। और यहाँ पे इस तरीके से ना डेढ़ इंच लेना है, पूरे में डेढ़ इंच लेंगे। और ऊपर ये जो दो इंच हमने छोड़ा था ना यहाँ से ना और इस कोने से इसको तिरछा मिलाना है। ये चीज़ मैंने दो इंच ली है, आप अगर किसी का हैवी बना रहे हैं ना तो ढाई से तीन इंच भी ले सकते हैं ये चीज़ बैक की। तो फ्रेंड्स चलिए कटिंग कर लेते हैं। तो फ्रेंड्स देखिए मैंने कटिंग कर ली है। यहाँ से हमने बिल्कुल भी मार्जिन नहीं लिया था, प्रॉपर कटिंग किया है। और ये देखिए इस तरीके से यहाँ से हमने कटिंग कर लिया है, ये यहाँ का तिरछा। अब हमने क्या करना है ना, ये फ्रंट के जो दो पीस है ना उसका ये शेप कट करना है। बैक का तो पड़ा रहेगा पर फ्रंट के फ्रंट में हमने ये वाली शेप नहीं चाहिए, जो ये एक्स्ट्रा है ना ये सिर्फ हमने बैक में चाहिए। और ये जो फ्रंट में हमने तिरछा लिया था एक इंच, ये भी कट कर लेंगे।
तो ये देखिए कटिंग हमारी पूरी हो चुकी है। stitching जो हमने सिंपल ही करनी है, कोई पॉकेट नहीं लगाना इसमें, क्योंकि कस्टमर ने मना किया था सिंपल ही बनाना है। पॉकेट वाली अगर देखनी है तो मैंने ऑलरेडी बनाई हुई है, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दे दूँगी। तो चलिए stitching करते हैं। पहले हम क्या है, ये क्रॉच लाइन जो है यहाँ पे सीलेंगे फ्रंट का और ये बैक के, दोनों के सील लेंगे। दो दो पार्ट हैं दोनों के, ये देखिए दो दो पीस हैं। चलिए मशीन पे। तो फ्रेंड्स सिलाई मैं लगा चुकी हूँ आसन पे। अब प्लीट्स पे सिलाई लगाएंगे। ये हमारा फ्रंट है और इसके ऊपर बैक रखेंगे। सीधे के ऊपर सीधा रख के ना साइड सिलाई लगाएंगे, नीचे से लगाएं हमेशा साइड सिलाई। तो फ्रेंड्स ये साइड जो जॉइंट करेंगे ना हम, तो हमने ना नीचे बॉटम पे कट का डिज़ाइन भी चाहिए, तो वो किस तरीके से बनाएंगे। हमने नीचे फोल्डिंग का थ्री इंच छोड़ा है, एक इंच तक हम सिलाई करेंगे, फिर दो इंच यहाँ से इस कट के और दो इंच यहाँ से, इतना हमने ओपन छोड़ना है। उसके बाद से हम सिलाई करेंगे। नीचे से हम हाफ हाफ इंच की सिलाई कर लेंगे। अब यहाँ पे ना हमने वी बनाना है थोड़ा सा, वैसे तो इतना कट भी लगा सकते हैं पर थोड़ा सा इस तरीके से सिलाई लगा लेंगे यहाँ पर।
तो फ्रेंड्स इस तरीके से कट लगा लिया है और दूसरी साइड का भी ना मैंने बना लिया है इसी तरीके से। ये देखिए अब आसन जॉइंट करेंगे हम। चौदह इंच हमने आसन रखा था तो यहाँ पर सात इंच इस तरीके से फोल्ड में लेना है। तो फ्रेंड्स ये आसन की भी सिलाई हो गई है। अब बचता है हमारा ऊपर इलास्टिक। तो फ्रेंड्स इलास्टिक लगाने के लिए ना हमने पट्टी लगानी है कपड़े की और उसके ऊपर इलास्टिक लगाएंगे। तो इसको इस तरीके से नापना है आपको, इसको प्रॉपर नापना है और इसके हिसाब से ना ये देखिए ये मैंने कपड़ा ले लिया है, नाप लिया था अच्छे से। इसकी चौड़ाई मैंने ली है साढ़े चार इंच। इसको हमने क्या करना है, यहाँ से सिलाई करके ना इसको गोल कर देंगे। और इलास्टिक का हिसाब क्या है, आपको ना अपनी कमर का पूरा राउंड नापना है, जहाँ पे भी इलास्टिक या नाड़ा पहनते हो ना उसको प्रॉपरली फिटिंग में नापना है आपको। जैसे यहाँ पे हमारा कमर है अड़तीस इंच, तो अड़तीस में ना आप सात या आठ इंच इलास्टिक का कम करें। मतलब अगर अड़तीस है तो मैं यहाँ पे ना तीस इंच की इलास्टिक लूँगी। अगर आप सिर्फ बैक में इलास्टिक लगा रहे हैं तो आप पाँच से छः इंच या चार इंच कम कर सकते हैं इलास्टिक का, पर मैं यहाँ पे full elastic लगा रही हूँ ना तो, तो टोटल मैं इसमें आठ इंच कम करूँगी। तो पूरी मैं तीस इंच की इलास्टिक लूँगी। ये देखिए मैंने इलास्टिक ले ली है, पूरा तीस इंच क्या है राउंड में मैंने इसको स्टिच भी कर दिया है और इस तरीके से राउंड हो गया है। अब हमने क्या करना है, पैंट उठाएंगे, इस तरीके से रखेंगे इसको। ये देखिए ये हमारा जॉइंट है ना, यहाँ से जॉइंट मिला के इस तरीके से रखेंगे और पूरा ना गोलाई में स्टिच कर देंगे इसको, पूरा गोलाई में सिलाई कर देते हैं।
तो फ्रेंड्स अब ना हम इलास्टिक ले लेंगे और इस तरीके से रखेंगे इलास्टिक को, ये देखिए, और इस तरीके से ना ये देखिए ऐसे करके यहाँ पे इधर नाप लेंगे कि हमने कितना फोल्ड करके पूरे में सिलाई लगानी है। तो हम ना इतना इतना फोल्ड कर लेंगे हाफ हाफ इंच पूरे में। अब इस तरीके से ये देखिए ये मार्जिन ऊपर है ना, तो यहाँ पे इस तरीके से हम इलास्टिक को रखेंगे और यहाँ पे बस इलास्टिक दबना नहीं चाहिए हमारा सिलाई में। तो फ्रेंड्स इस तरीके से करेंगे और इक्वल कर लेंगे पूरे में इलास्टिक। अब एक सिलाई हम बीच में लगा लेंगे ताकि हमारी इलास्टिक जो पलटे ना। तो फ्रेंड्स बिल्कुल रेडी है हमारी पैंट और इसका फुल लुक मैं आपको दिखाती हूँ अभी। तो फ्रेंड्स देखिए बिल्कुल कंप्लीट है हमारी full elastic pant की कटिंग और stitching. तो ये देखिए कुछ इस तरीके की हमने इलास्टिक लगाई है इसमें। और ये देखिए बॉटम में मैंने इस तरीके से कट दिया है जो कि काफ़ी अच्छा लगता है पहनने के बाद। तो फ्रेंड्स इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you for watching.